जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं नीतीश चंद्रा आप सभी के समक्ष एक बार फिर से उपस्थित हो चुका हूँ। फ़र्स्ट शिफ्ट के 27 क्वेश्चंस का डिस्कशन मैंने आपके समक्ष सुबह एक वीडियो में किया था। बचे हुए कुछ प्रश्न मैं कलेक्ट कर पाया हूँ और इस लिखे हुए प्रश्नों में अलग अलग कैंडिडेट्स जिन्होंने परीक्षा दिया है उनके अलग अलग स्मृति क्षमता के आधार पर जो कुछ भी क्वेश्चन हमारे पास निकल करके आ पाया है उन प्रश्नों का कुछ का आंसर जो मुझे पता है, कंफर्म हूँ मैं, वो आंसर आपको बताऊंगा। और जो आंसर मुझे नहीं पता वो क्वेश्चंस मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ये ये क्वेश्चन फ़र्स्ट शिफ्ट में आज 17 दिसंबर 2023 को हुई परीक्षा Bihar Daroga की परीक्षा में पूछा गया है। तो आइए बिना वक्त गंवाए हम लोग फटाफट डिस्कस करते हैं। एक क्वेश्चन था कि Cu का H two S O four से प्रतिक्रिया करने पर कौन सा गैस निकलता है। इसका आंसर मैं कंफर्म नहीं हूँ, अगर आप कंफर्म हो तो आप जरूर कमेंट करके हमें इसका आंसर बताएंगे। एक क्वेश्चन था कि अधिक नमी और ठंड में एस एन, एस एन यानी टीना क्यों पाउडर बन जाता है। तो इसका आंसर एक ऑप्शन था कि एक अम्ल में बदल जाता है तो इसलिए होता है, वह इसका आंसर था। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो बिहार के दक्षिणी मैदान में कौन सा फसल मुख्य रूप से उगाया जाता है। तो बिहार के दक्षिणी मैदान में नहीं था, बल्कि एक क्वेश्चन था कि गंगा के किनारे, गंगा के किनारे क्षेत्रों में कौन सा फसल, तो जूट उपजाया जाता है। बिहार के उत्तर पश्चिमी दोमट या जलोढ़ क्षेत्र में निम्न में से कौन सा जिला नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पे इसका आंसर पूर्णिया जिला था। बाकी आपका सीतामढ़ी, सॉरी समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर और एक और कोई जिला था शायद आ, उसी के आसपास का कोई जिला था, तो तीन जिला था जिसमें पूर्णिया आपका आंसर होता। पूछ रहा है कि कौन सा नहीं है तो पूर्णिया था। उसके बाद है कि तिब्बत में जाने के लिए कौन से अंतर्राष्ट्रीय सीमा को नहीं पार करना पड़ेगा। तो भूटान भारत की सीमा को पार करना पड़ेगा, भारत नेपाल की सीमा को पार करना पड़ेगा और भारत और चीन की सीमा को पार करना पड़ेगा। यहाँ आंसर भारत और म्यांमार था, भारत और म्यांमार यहाँ आपका आंसर होता। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। तो y के 20% का 20% यदि 20 है तो y बराबर क्या है। तो किसी भी संख्या के 20% का 20% यदि 20 है तो वह संख्या 500 होगी, तो इसका आंसर 500 होगा। अगला क्वेश्चन था वॉइस और नरेशन से, इंग्लिश से दो क्वेश्चन था और हिंदी से दो क्वेश्चन था, चार क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश से यहाँ था। फिर एक क्वेश्चन नरेशन से था। फिर अगला देखिएगा हिंदी में था कि बाणों का संग्रह करने का साधन के लिए एक शब्द, तो इसके लिए तुनीर शब्द यूज होता है। क्या होता है? तुनीर। बाण जिसमें रखते हैं उसको हम लोग तुनीर कहते हैं। अगला क्वेश्चन, घाना अकरा की राजधानी कहाँ, अकरा कहाँ की राजधानी है घाना, ये क्वेश्चन हमने सुबह बता दिया था। बिहार का क्षेत्रफल यह भी हमने बता दिया था पिछले वीडियो में। प्लेइंग इट माई वे यह पुस्तक भी हमने बता दिया था, सचिन तेंदुलकर की है। एक क्वेश्चन था, हाँ, रुद्रांश पाटिल किस खेल के लिए, किस खेल के खिलाड़ी हैं, तो ये संभवतः तीरंदाजी के खिलाड़ी हैं, तीरंदाजी के खिलाड़ी हैं। अगर मैं गलत हूं तो आप कमेंट करके हमें जरूर बताएंगे।
अगला है कि मैग्नस कार्लसन को किस भारतीय खिलाड़ी ने शतरंज में हराया था? ब्लिट्ज, नॉर्वे ब्लिट्ज करके था, तो उसमें आर प्रज्ञा नंदा ने, आर प्रज्ञा नंदा ने मैग्नस कार्लसन को हराया था। भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के आधार पर पूछा था, तो यहाँ इसका आंसर क्या था? राजस्थान। क्या आंसर था? राजस्थान। कोसी नदी किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो ये कटिहार में कुर्सेला में, कटिहार में कुर्सेला में मिलती है और यही कुर्सेला आपको पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने को मनोनीत करता है, यह भी हमने बता दिया था। मुख्यमंत्री के कार्य एवं शक्ति का अनुच्छेद यह भी बता दिया था। संघीय कार्यपालिका के सदस्य कौन नहीं है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, महान्यायवादी और कैग ऑप्शन में था, तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा? कैग इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति के महाभियोग में कौन शामिल नहीं है? तो राष्ट्रपति के महाभियोग में वहाँ विकल्प जो था, संसद के निर्वाचित सदस्य, संसद के मनोनीत सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और लक्षद्वीप और जम्मू कश्मीर के निर्वाचित सदस्य। तो यहाँ जो आंसर होता वो कूट के आधार पर था, उसमें राज्यों की विधानसभाओं और जम्मू कश्मीर व पुडुचेरी के विधानसभा का सदस्य शामिल नहीं होता है। संसद के दोनों सदनों का निर्वाचित और मनोनीत सभी सदस्य इसमें शामिल होता है। उसके बाद यहाँ एक क्वेश्चन था इकोनॉमिक्स का, एम पी सी बराबर जीरो आठ है तो गुणक क्या होगा? इसका आंसर मैं कंफर्म नहीं हूँ, अगर इस प्रकार का क्वेश्चन था इसका भी आंसर मैथ का ये मैं कंफर्म नहीं हूँ। एक क्वेश्चन था प्रचलित मूल्य पर बिहार का ग्रोथ रेट पूछा गया था, तो ये भी बजट का क्वेश्चन था, ये मैं कंफर्म नहीं हूँ। किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात 2011 में सबसे कम है? तो दमन व दीव का है, ये 618 है। कितना? 618। अगला क्वेश्चन है कि तीसरा सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था? तो पूर्वोत्तर के राज्य ऑप्शंस में थे, इसका आंसर संभवतः मिजोरम होगा। वैसे अगर आप कंफर्म होंगे तो इसका आंसर जरूर बताइएगा। उसके बाद हिंदी का एक क्वेश्चन था, सही मेल कौन सा है? इसका आंसर मुझे नहीं पता, लेकिन ये आ, सारे जो विकल्प हैं यह सारा का सारा विकल्प सही है, इसी में से कोई एक आंसर था। अगला क्वेश्चन था प्रोजेक्ट पचहत्तर आई किससे संबंधित है? तो यह पनडुब्बी से संबंधित है। किससे संबंधित है? प्रोजेक्ट पचहत्तर आई पनडुब्बी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है स्वावलंबन योजना किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो यहाँ पे संभवतः इसका आंसर आरबीआई होना चाहिए। मैंने इसका आंसर अभी चेक नहीं किया, मैं आपको केवल क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ, तो शायद इसका आंसर अगर आरबीआई है तो आप कमेंट करके बताइएगा, और अगर दूसरा कुछ है तो अभी आप कमेंट कर देंगे। इसके बाद एक क्वेश्चन था ऑपरेशन गरुड़ का। ऑपरेशन गरुड़ के बारे में हमने सुबह के डिस्कशन में ही बता दिया था, ये सीबीआई द्वारा चलाया गया था। माइक्रोसॉफ्ट के स्थान पर भारत का रक्षा मंत्रालय किस ऑपरेटिंग सिस्टम को अपना रहा है? तो यहाँ पे एक माया ऑप्शन था, इसका आंसर ये होना चाहिए माया। पांचवा आसियान भारत, पांचवा भारत आसियान व्यापार शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? बैंकॉक जकार्ता इसका ऑप्शन था, इसका आंसर आप देख लेंगे, संभवतः इसका आंसर बैंकॉक होना चाहिए। ठीक है, मैं इसका आंसर कंफर्म नहीं हूँ तो इसका आंसर ये होना चाहिए। अगला क्वेश्चन था प्रिंसिपल एक हज़ार है, आ, रेट दस परसेंट है, चार वर्ष में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर, तो चौंसठ पॉइंट एक शून्य इसका आ रहा था, ये भी मैंने दिन में आपको बतलाया था।
एक क्वेश्चन मैथ का था कि कुल पचहत्तर प्रश्न है, एक विद्यार्थी द्वारा सभी प्रश्न बनाए गए, सही उत्तर के लिए चार अंक और गलत उत्तर के लिए दो अंक दिया जाता है, तो उसने डेढ़ सौ अंक प्राप्त किए, तो उसने कुल कितने सही प्रश्न बनाए थे? तो इसका आंसर सही क्या होगा? पचास प्रश्न उसने सही बनाए थे। अगला क्वेश्चन है कि दो व्यक्ति के लाभ का अनुपात, यह भी हमने बताया था, इसका आंसर साठ हजार होगा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन प्रोटोजोआ जनित है? तो प्रोटोजोआ जनित इसमें आंसर था आपका एक टाइफाइड था, निमोनिया था, हैजा था और एक कालाजार था। तो इसका संभवतः ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर कालाजार होना चाहिए। निम्न में से कौन बैक्टीरिया जनित बीमारी नहीं है? तो बैक्टीरिया जनित बीमारी यहाँ पे ढेर सारे विकल्प दिए हुए थे, दो दो का पेयर दिया हुआ था और कूट पे वो क्वेश्चन था, ठीक है। तो वहाँ पे एक आपका आंसर प्रोटो बैक्टीरिया जनित बीमारी नहीं है में वहाँ पे बैक्टीरिया जनित बीमारी है इसमें था, तो वहाँ पे एक टाइफाइड वगैरह आपका था, टाइफाइड था, कुष्ठ था और कुछ इसी तरह के कुछ विकल्प थे। आंत में पचा हुआ भोजन का, पचा हुआ वसा का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है? इसका आंसर अगर आप कंफर्म होंगे तो यही चार विकल्प थे। अगर आप इसका आंसर कंफर्म होंगे तो जरूर बताइएगा, मुझे लगता है इसका आंसर रुधिर या लिम्फ में से कुछ होना चाहिए। एक क्वेश्चन था कि लिथियम, सीजियम, क्लोरीन और नाइट्रोजन में सबसे कम विद्युत ऋणात्मक कौन है? राष्ट्रीय आय का परिभाषा वही एनएनपी फैक्टर कॉस्ट पर यह पूछा गया था, तो ये हमने सुबह ही आपको बता दिया था। ब्रॉन्ज का कंपोनेंट यह भी हमने आपको बता दिया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा तो ये भी हमने बता दिया। मोटो जीपी रेस बता दिया था हमने आपको। पहला इलेक्ट्रिक बाइक वीडा वी वन पूछा गया था, हीरो मोटोकॉर्प ने बनाया, ये भी बताया था। मेवाड़ और मुगलों की संधि 1615 में हुई थी। प्रयाग प्रशस्ति के लेखक हरिसेन थे। कौशाम्बी किस महाजनपद की राजधानी थी? तो ये कौशाम्बी वत्स की राजधानी थी, वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी। ये एक क्वेश्चन आप जरूर मिला लेंगे। मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? तो ये राजगीर थी। कहाँ थी? राजगीर या राजगीर ही, जिसको हम लोग गिरिव्रज भी कहते थे। वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो चौदह सौ अंठानवे में आया था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। भारत का पहला समुद्री जैव विविधता स्थल कहाँ? भावनगर, जामनगर, मुंबई और एक और कोई विकल्प था, लक्षद्वीप शायद था। तो इसमें से क्या सही उत्तर होगा वह हम आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। इसके बाद आगे आप देखिएगा तो नए क्वेश्चंस जो इसमें से होंगे वो नए जो, हाँ एक क्वेश्चन नया देखिएगा यहाँ पे कि गंगा किनारे नई जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? तो नई जलोढ़ मिट्टी को खादर और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर देखिएगा तो आ, अलीनगर की संधि वाला क्वेश्चन हमने बता दिया था। एक क्वेश्चन था कि 1940 में प्रथम सर्वप्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किसने शुरू किया था? तो इसका आंसर विनोबा भावे होगा। क्या होगा? विनोबा भावे होगा। प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे थे। उसके बाद देखिएगा कि बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त के जनक कौन थे या प्रस्तावक कौन थे? तो यहाँ जॉन शोर हो जाएगा। कॉर्नवालिस हाँ, ऑप्शन में नहीं था, तो जॉन शोर अस्थायी बंदोबस्त के प्रस्तावक थे। उसके बाद न्यूनतम लिंगानुपात था दमनद्वीप, ये बता चुके हैं हम आपको। फिर आगे देखिएगा तो वही सब प्रश्न कुछ रिपीट हो रहे हैं। आगे फिर अंत्योदय योजना हमने बता दिया था, मानव विकास सूचकांक वाला बता दिया था, रुपया बता दिया था, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, एनएसए, मीसा, मादक पदार्थ प्रतिबंध अधिनियम, आंतरिक सुरक्षा अधिनियम, इन सभी को क्रमबद्ध रूप से सजाना था, यानी काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना था। अगला देखिएगा तो तुलसीदास, नामदेव, रामानुज, चैतन्य को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना था। फिर एक क्वेश्चन था, वृत्तीय गति में कौन सी गत राशि नहीं बदलती है? तो ये चाल नहीं बदलती है। फिर एक क्वेश्चन था कि विस्थापन और दूरी का अनुपात किसके बराबर होगा? तो एक के बराबर होगा या एक से अधिक होगा, क्या होगा? तो ये विस्थापन का दूरी के अनुपात में अगर तुलना किया जाए तो क्या होगा? तो वो एक के बराबर होगा या एक के आ, या दूरी से आ, की तुलना में विस्थापन एक के बराबर या उससे कम होगा, दूरी से कम होगा, एक से कम नहीं होगा, एक के बराबर या दूरी से कम होगा। ठीक है, तो आ, कुछ और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं अगर नया मिला तो। इतने ही क्वेश्चंस थे। एक और क्वेश्चन मुझे याद आ रहा है कि आपातकाल के दौरान, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन के राष्ट्रपति की जो शक्ति है वह किस अनुच्छेद में है? तो वह अनुच्छेद तीन सौ अंठावन में है। ये सारे प्रश्न फ़र्स्ट शिफ्ट के हैं जो आ, मुझे अभी फ़िलहाल कई आ, हमारे साथियों से पत, पता चला या जो भी कुछ मुझ, अभी कुछ मुझे याद आया वो मैंने आपके समक्ष डिस्कस किया। सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन करीब सुबह के वीडियो में हमने डिस्कस किया था और बीस तीस के आसपास क्वेश्चन यहाँ भी हमने डिस्कस किया, यानी आधा से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोगों ने फ़र्स्ट शिफ्ट का डिस्कस कर लिया है। और अगर भविष्य में फिर कुछ क्वेश्चन याद आएंगे तो फिर इस प्रकार से हम आपको लिख करके आपके साथ जरूर डिस्कस करेंगे। और सेकंड शिफ्ट का भी Question Paper निकला हुआ है, पूरा का पूरा पेपर निकला हुआ है, एग्जाम के बाद शायद निकला हुआ है, तो उसका भी वीडियो मैं जल्द ही आपके समक्ष लेकर के आऊँगा। और उसके बाद दोनों पेपर को ठीक से समझने के बाद आपके लिए कट ऑफ का एनालिसिस वीडियो खूब अच्छे से एनालाइज करके जरूर लेकर के आऊँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।